इन दिनों पुरे भारत वर्ष्ट में विश्फ पॉप पो लेकर कासी चोज दिए आ है भारत्य टीम जिस प्रकार एक के बाद एक मैच में जीत हासिल कर रही है इससे यही लग रहा है कि इस पार का विश्फ कब भारत्य टीम के हाथ में होगा मेरा नम्हें नतिक बतब और आ 1983 मजब पहला भारत ने विश्फ पॉप जीता तम मौजूदा कप्तान थे कपिल देव कपिल देव की इस जीत के बाद लोगों में उनके प्रती एक महान खिलाडी की छबी बन गई आपको बता दे कि कपिल देव पर एक बायोपिक भी बनाई जा रही है जिसमें कि पलिवर के जाने माले अभि नेता रंवीर सेंग उनका रोल निभा रहे हैं फिल्म 83 में रंवीर सीम हर्यानए की एक अईशे खिलाडी का रोल निभा रहे हैं लिवक गणést से जीत की डारिते दिनों रंवीर सीम ने शोचल मेडिया पर एक फोक्स बीडिया कहल जारी किती जिसमें पूर्व, हर्पर मौला, क्रिकेटर कपिल देग की तरह दिख रहे हैं जिने हर्यानवी तुफान के नाम से भी जाना जाता है फिलाथ इस फिल्म की शोटीन चल रही है दस अपैल 2020 में इस फिल्म को रिलीस कर दिया जाएगा अभी तरके लिए इतने धन्यवाद ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थ परकास ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें